नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि Mobile Ki Photo Pendrive Mein Kaise Dalen यानी पेन ड्राइव में कैसे ट्रांसफ़र करें। तो आइए जानते हैं। सबसे पहले आप अपने मोबाइल में अपनी पेन ड्राइव कनेक्ट कर लीजिए ओटीजी के ज़रिए। ये जो हमने लगा रखा है ऊपर, इसे ओटीजी कहते हैं। तो अगर आपके पास सैमसंग और एमआई का मोबाइल है तो उसमें डायरेक्ट हो जाता है, पर अगर आपके पास ओप्पो या वीवो का मोबाइल है तो उसमें अंदर से ओटीजी चालू करनी पड़ती है। तो आप देख लीजिए और ओटीजी कनेक्ट कर लीजिए। यहाँ पे आपके पास आपकी पेन ड्राइव आ जाएगी। आप इसे ओपन करोगे तो अपनी पेन ड्राइव को देख सकते हो। पर अगर आपको नहीं मिल रहा है तो आप माई फाइल्स यानी फाइल मैनेजर में आ जाइए। यहाँ पे आपको मिल जाएगा यूएसबी स्टोरेज। आप इसे चेक कर लीजिए कि आपका पेन ड्राइव सही से कनेक्ट हुआ है या नहीं। तो हमारा पेन ड्राइव तो कनेक्ट हो चुका है। अब यहाँ पे आपको फिर से फाइल मैनेजर को ओपन करना है। यहाँ पे आपको अपनी वाली फ़ोटो देख लेनी है जिस फ़ोटो को आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं अपने पेन ड्राइव में। तो यहाँ पे अगर आपकी फ़ोटो जो है वो कैमरे से खींची हुई है तो वो आपकी आएगी photo D C I M folder में। आप इसे ओपन करें, कैमरे में जाइए, यहाँ पे आपकी वाली फ़ोटो आ जाएगी। अगर आपको नहीं मिल रही है, मतलब कोई और फ़ोटो है, तो आप अपनी फ़ोटो को सर्च कर लीजिए। तो यहाँ पे हमारे पास फ़ोटो है ये वाला, हम इसको अपनी पेन ड्राइव में भेजेंगे। आपको इस पर लॉन्ग प्रेस करना है यानी इसको सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे आपको मिलेगा कॉपी, या ऊपर की तरफ कॉपी मिल जाएगा, या तीन डॉट पे टच करें और कॉपी ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो आप इसे ढूंढ लीजिए और कॉपी पे टच करें, आपके पास ये वाला पेज आ जाएगा। यहाँ पे आप ध्यान दीजिए, यहाँ पे आपको मिलेगा यूएसबी स्टोरेज। और इस बात का आप ध्यान रखिएगा कि आपके जितनी जीबी की पेन ड्राइव है उसके आसपास आपको दिखाई देगा कि आपका पेन ड्राइव कितने जीबी का है। तो यहाँ पे हमारी चार जीबी की पेन ड्राइव है तो दिखा रहा है तीन पॉइंट चौरासी जी बी। आप यूएसबी स्टोरेज पर टच करें, आपका पेन ड्राइव ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे मिलेगा पेस्ट, तो पेस्ट ऑप्शन आप देख सकते हैं, इस पर आपको टच करना है और आपकी फ़ोटो यहाँ पे इसमें आ जाएगी। आप देख सकते हैं कि इसमें फ़ोटो आ चुकी है। ऐसे आप इसको यूज़ करें। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।